क्या बात क्या बात क्या बात ये डैला होगा आपने सुना होगा जरूर डांस इंडिया डांस में लेकिन ये क्या बात क्या बात आपको यहाँ पे भी नगन निगम में सड़क निर्माण में फरजी वाड़े में दिखाई दे रही है इंद्रा नगर के पानी गाउं में प्राइमरी स्कूल के पास सड़क वा नाली निर्मार होना है टेंडर भी वर्ष 2016 में सुख्रित हो चुका था आव इस्तापना निदी से होने वाले इस कारे के लिए 23 लाग रुपए के बजट की मंजूरी भी सरकार ने दे रखी है लेकिन ठेकेदार ने अभी तक काम चालू नहीं किया है अब यह अशंका होने लगी है कि वहीं अभी अन्तव ठेकेदार मिलकर विकास की रकम हजम ना कर ले यही किसी एक सड़क का मामला नहीं है नगर निगम में ऐसी कई सड़को नाली और नालो के निर्मान में फरजी वारा सामने आया है फरजी भुकतान की आशंका को देखते हुए नगर आयूग तो डॉक्टर इंदर मणी ने जाच के आदेश दिये हैं विकास के ऐसे कारियों को चिनहित किया जा रहा है जिनका ठ ठेका तो मंजूर हो गया था लेकिन ठेकेदार ने साल बर से काम चालू नहीं किया जाच में पता चला कि इन कामों को एक दो ठेकेदारों ने ही अपनी अलग-अलग फर्म के माद्यम से लिया था ठेकेदारों ने निविता दर से 15% कम रकम पर टेंडर तो अपने पक्ष मे करा लिया था लेकिन अब वह काम नहीं कर रहा है निया मनुसार निविता सुईकरित होने के दो माह में निर्माण कारे पूरा हो जाना चाहिए था लेकिन अभियंता ठेकेदार पर कोई कारवाही करने के बजाए उसे समय का विस्तार दे रहे हैं अलिगल की तरज पर लगेगी पैनल्टी अब लखनव नगर निगम अलिगल नगर निगम की तरह थेकेदारों को पर पैनल्टी लगाएगा निर्माण कारे समय वधी में पूरा ना करने पर थेकेदार पर प्रति दिन के हिसाब से धाई सो रुपई की पैनल्टी लगेगी नगर आयूग डॉक्टर इंदर मडीत रिपाठी ने बताया कि अलीगर में समय पर निर्मार कारे ना करने वाले ठेकेदारों पर प्रती दिन धाई सो रुपई की पेनल्टी लगती है वहां से यह प्रस्ताओ मंगाया गया है और नगर निगम में उसे लागू कराया जाएगा ऐसे करा लेते हैं भुक्तान ठेकेदार से 30-35 प्रतिशत का कमीशन बाट कर आसानी से भुक्तान करा लेते हैं दरासल अवर अभियंता की रिपोर्ट से ही भुक्तान की संतुष्टी होने लगती है और उपर के अधिकारी मौका मुआयना तक नहीं करते हैं और मुठी गरम कर भुक्तान की तरफ फाइल बढ़ा देते हैं ये हैं नगर निगम के भरष्ट अधिकारी जो जनता के बारे में नहीं सोचते सेब सोचते हैं जो अपनी सिर्फ जेब के बारे में ऐसे ही होगा सबका साथ सबका विकास ये बिल्कुल फ्री है सब्सक्राइब करिए हमारे स्टी न्यूज चैनल को और दबाईए इस घंडे को ताकि आपको मिलती रहे हमारी ताजी खबरे